सावनेर शहर में चोरी की घटनाएं रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। आए दिन हो रही चोरी की घटनाओं से एक और नागरिकों में अपने जान माल को लेकर चिंताएं सता रही है। वहीं दूसरी ओर स्थानिक पुलिस की रात्रिकालीन गश्त और नाकाबंदी पर भी सवालिया निशान लग रहे हैं।
कुछ माह पहले एक साथ अनेक दुकानों को चोरों द्वारा निशाना बनाने से पूरे शहर में हड़कंप मच गया था। उपरांत इक्का दुक्का चिटपुट चोरी की वारदातों के बीच अब चोरों ने अपना रुख मंदिरों की ओर कर लिया है। कुछ दिन पहले पहले पार स्थित कटकरी महाराज हनुमान मंदिर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। वहीं सोमवार की रात शहर के प्रोफेसर कॉलोनी स्थित श्री गजानन महाराज मंदिर को रात नौ बजे के लगभग पूजा पाठ आरती के बाद मंदिर के कपाट बंद कर दिए गए तथा मंगलवार सुबह लगभग सात बजे के दरमियान जब मंदिर खोलने पहुंचे तो मुख्य द्वार के दरवाजे की कुंडी टूटी हुई दिखी और स्टोर रूम की भी ताले की कुंडी टूटी देख चोरी का अंदेशा होते ही उक्त घटना की सूचना स्थानिकों द्वारा सावनेर पुलिस को दी गई। इस चोरी की वारदात में अज्ञात चोरों ने मंदिर की दो दान पेटी से बड़े पैमाने पर रकम पर हाथ साफ किया तथा एक चांदी की श्री गजानन महाराज की मूर्ति पर भी हाथ साफ कर गए। वह चिल्लर पैसे वही फेंक कर निकल गए। ये खबर हवा की तरह फैल गई और लोगों का जमावड़ा लग गया। इस घटना की सामने पुलिस सूचना प्राप्त होते ही थानेदार रविंद्र मानकर अपने दलबल के साथ पहुंचे तथा परिसर का निरीक्षण किया गया और डॉग स्क्वाड को बुलाया गया। डॉग स्क्वाड गांधी चौक के दहीकर कॉम्प्लेक्स तक पहुंचकर रुक गया, जिससे अज्ञात चोर वहां से वाहन द्वारा फरार होने का कयास लगाया जा रहा है। मंदिर परिसर तथा आसपास के सीसीटीवी कैमरे भी खंगाले जा रहे हैं, जिससे चोरों का पता लगाया जा रहा है। घटनास्थल पर सह पुलिस अधीक्षक ग्रामीण पाखले, पुलिस उप विभागीय अधिकारी बापू रोहम, क्राइम ब्रांच अधिकारी करमवाल, फॉरेंसिक जांच अधिकारी जितेंद्र कावले, प्रफुल्ल गौरकर, पुलिस उप निरीक्षक लोखंडे, अतुल खोड़नकर, सुनील तलमले तथा अन्य विभागों के अधिकारियों तथा कर्मचारियों ने जांच कर अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी है। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।